दोस्तों, रेलवे एक ऐसा माध्यम है जो हमारी ज़िंदगी में एक अहम भूमिका निभाता है, लेकिन कभी कभी ये ट्रेन ही हमारी ज़िंदगी में कई सारी मुसीबतें खड़ी कर देती है, क्योंकि अगर आप अपनी माँ बहन या फिर किसी लेडीज़ के साथ ट्रेन में सफ़र करते हैं तो आप लोग अभी सावधान हो जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको ट्रेन में हुई एक ऐसी वारदात के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे जानने के बाद आपका दिल दहल जाएगा, क्योंकि एक बार ट्रेन में एक महिला के साथ बहुत ही घिनौना वाकया हुआ था। उस ट्रेन में उस महिला के साथ पूरी रात तरह तरह का टॉर्चर किया गया और उसे कई बार गंदे ताने भी सुनाए गए। इसके अलावा उन लोगों ने उस लड़की को अश्लील वीडियो भी दिखाई। इतना सब कुछ करने के बाद भी उनका दिल नहीं भरा, इसीलिए वो लोग उस लड़की को छूने लगे। उस ट्रेन में हज़ारों लोग बैठे हुए थे और इन सभी चीज़ों को अपने आँखों के सामने ही होते हुए भी देख रहे थे, लेकिन उनमें से किसी ने भी उस लड़की को बचाने की कोशिश नहीं की। कहा जाता है कि भारत के लोकल ट्रेन भारत की लाइफ लाइन है, लेकिन कई बार आपको इन ट्रेनों में बदमाश लोग मिल जाएँगे, जिनकी वजह से कोई भी महिला अकेले ट्रेन में जाने से डरती है। आपको बता दें कि यहाँ पर हम मुंबई के लोकल ट्रेन की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं बिहार के एक लोकल ट्रेन की। अभी जिस घटना के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, वो घटना बिल्कुल सच्ची है। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आज की इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, उस दिन रात के आठ बज रहे थे। पटना से गया जाने वाली एक ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर वन पर आ गई थी। ट्रेन में बहुत ज़्यादा भीड़ थी, क्योंकि ये एक लोकल ट्रेन थी, इसीलिए इसमें रिजर्वेशन का कोई सवाल नहीं था। उसी ट्रेन में एक बूढ़ी महिला अपने ग्यारह साल की पोती के साथ बैठी हुई थी। ये ट्रेन पटना से सीधा गया की तरफ़ जाती है। पटना से गया जाने के दरमियान कई सारे छोटे छोटे स्टेशन पड़ते हैं, इसीलिए इस ट्रेन में कई सारे ऐसे लोग भी मौजूद रहते हैं जो रोज़ाना इन छोटे छोटे स्टेशन से ट्रेन पकड़कर पटना जाते हैं। उस दिन रात के आठ बज रहे थे और सभी सवारी ट्रेन में बैठ चुके थे। ट्रेन में वो बूढ़ी औरत और उसकी ग्यारह साल की पोती को भी बैठने की जगह मिल गई थी। तभी 200 से 300 नौजवान लड़के उस ट्रेन में कुछ भी कर कर चढ़ गए थे। तभी उनमें से एक लड़का भीड़ से अलग होकर उस ग्यारह साल की बच्ची के सामने आकर खड़ा हो गया। उस लड़के के खड़े होने का अंदाज बहुत अजीब था। उस लड़के ने अपने पॉकेट से अपना मोबाइल फ़ोन निकाला और उसमें अश्लील भोजपुरी गाने चलाने लगा। कमाल की बात तो ये है कि वहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद थे, लेकिन किसी ने भी उस लड़के को अश्लील गाना बजाने से नहीं रोका। जो बाकी लड़के उस लड़के के साथ सवार हुए थे, वो भी अपने दोस्त की हरकतों पे हंस रहे थे। लड़का लगातार उस ग्यारह साल की बच्ची को देखकर नाच रहा था और उसे गलत निगाह से देख रहा था। लड़के के दोस्त भी उस लड़की को देखकर इशारे कर रहे थे और कभी उसके पास जाने की कोशिश कर रहे थे। जरा सोचिए कि उस समय उस बच्ची के ऊपर क्या गुजर रही होगी, जिसे अब तक छेड़खानी का मतलब भी नहीं पता था। धीरे धीरे ट्रेन अपनी मंजिल की तरफ़ बढ़ने लगी, लेकिन इन लड़कों की अश्लील हरकतें खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। काफ़ी देर तक ये सब देखने के बाद लड़की के बगल में बैठे एक बुज़ुर्ग आदमी ने उस लड़के से कहा कि क्या तुम्हारे घर में माँ बहन नहीं है? तभी उस भीड़ में से एक लड़का बाहर निकलता है और इनसे बिहारी अंदाज में कहता है कि चचा आप चुप रहो, अगर ज़्यादा बोलोगे तो आपको ट्रेन से नीचे फेंक देंगे। ये बात बोलकर वो सभी लड़के हंसने लगे, लेकिन उन लड़कों ने उस लड़की को सताना बंद नहीं किया।
धीरे धीरे रात के ग्यारह बज चुके थे। ट्रेन के कई सारे यात्री सो चुके थे, लेकिन तब भी वो लड़का उस लड़की को अश्लील निगाहों से देख रहा था। उसके कुछ ही देर के बाद उन लड़कों में से कुछ लड़के अचानक उस लड़की के पास आकर खड़े हो जाते हैं और उस लड़की को अश्लील तरीके से यहाँ वहाँ छूने लगे। उनमें से कुछ लड़के तो ऐसे भी थे जो लड़की के पीछे हाथ लगाने लगे। ऐसा करके कई बार उन लोगों ने लड़की को गलत तरीके से छूने की कोशिश की। हैरानी की बात तो ये है कि उस ट्रेन में ना तो कोई पुलिस थी और ना ही कोई टीसी था। इन सब लड़कों के बीच वो ग्यारह साल की बच्ची और उसकी बूढ़ी दादी भला कर भी क्या सकती थी। उसके दादी ने लगातार उन लड़कों से निवेदन किया कि मेरी बच्ची को छोड़ दो। इस पर उन लड़कों ने कहा कि ट्रेन में बहुत ज़्यादा भीड़ है और भीड़ में हाथ इधर उधर तो लग ही जाता है। अगर आपको ज़्यादा तकलीफ़ है तो आप इस ट्रेन से उतर जाइए। ये सब बातें सुनकर वो बूढ़ी महिला कर भी क्या सकती थी। ट्रेन में उस समय भी बहुत सारे लोग मौजूद थे। वो सभी लोग उस बूढ़ी महिला और उन लड़कों की बातें सुन रहे थे। उन लोगों के मुँह से एक लफ्ज भी नहीं निकला। तभी उनमें से एक आदमी कहने लगा कि ये तो इन लड़कों का रोज का काम है। रोज कोई ना कोई लड़की इन लड़कों का शिकार बन जाती है। अगर किसी शख्स ने उन लड़कों का विरोध करने की कोशिश की तो सभी लड़के मिलकर उसे पीटने भी लगते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता था कि यात्री इकट्ठे हो जाते थे और ट्रेन में ही उन लड़कों की पिटाई कर देते थे। ऐसे हालात में लड़के अपने दोस्तों को फ़ोन करते थे और फिर जैसे ही अगले स्टेशन पर ट्रेन रुकती थी, उन लड़कों के दोस्त ट्रेन में आ जाते थे। फिर वो सभी मिलकर यात्रियों की पिटाई करते थे। ऐसा तकरीबन रोज़ाना ही हो रहा था, लेकिन धीरे धीरे सुबह होने लगती है और ट्रेन जहानाबाद रेलवे स्टेशन पर आने लगती है। तब इन लड़कों की संख्या भी कम होने लगती है। जब ट्रेन जहानाबाद रेलवे स्टेशन पर आकर रुकती है तो वहाँ पर तकरीबन पिछहत्तर लड़के उतर जाते हैं। जब इनमें से कुछ लड़के उतर गए, तब उस बूढ़ी महिला और उसकी पोती को थोड़ी राहत मिली। कुछ देर के बाद वहाँ पर टीसी भी आ जाती है, लेकिन पटना से लेकर जहानाबाद तक कोई भी पुलिस वाले या फिर टीसी ट्रेन में नहीं आए। अगर ये लोग पिछली रात को ट्रेन में आ जाते हैं तो शायद वो लड़के उस बच्ची के साथ छेड़खानी नहीं करते। वैसे इस घटना के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा।